जय मसीह के दोस्तों, आज की स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है याकूब की पुस्तक, उसका पहला अध्याय और उसका सत्ताईसवां वचन। वचन कहता है, हमारे परमेश्वर और पिता के निकट शुद्ध और निर्मल भक्ति ये है कि अनाथों और विधवाओं की व्यथा में उनकी सुधि लें और अपने आप को संसार से निष्कलंक रखें। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन सामर्थ्य है। दोस्तों, भक्ति क्या है? भक्ति के Bible में कई प्रकार हैं, उनमें से एक प्रकार है सेवा। अगर हम परमेश्वर की भक्ति करते हैं, हाथ जोड़कर, हाथों को उठाकर, घुटने टेक कर परमेश्वर की दुहाई देते हैं, आराधना करते हैं, ये सब ठीक है। लेकिन परमेश्वर कहता है कि तू अगर मेरे चुने हुए बच्चों को इस धरती पर अगर तू उनके साथ भलाई नहीं करेगा, अगर तू उनके साथ रहम नहीं करेगा, दया नहीं करेगा जैसे मैंने तुझ पर दया की है, तो तेरी भक्ति व्यर्थ है, तेरा नाम व्यर्थ है। मैंने जो तुझे चुना है, क्यों चुना है? ताकि तू मेरे चरित्र को लेकर अपने में इस संसार में रहे और विधवाओं और अनाथों की सुधि ले। विधवा और अनाथ, ये नाम किसने दिया है? संसार ने। संसार ने उन्हें एक तमगा दे दिया है। जिस औरत का पति मर गया है, जिस बच्चे के माँ-बाप मर गए हैं, उनको एक तमगा दे दे दिया गया, एक नाम दे दिया गया, और वो नाम बताता है कि वो सबसे अलग है, वो संसार से अलग है, उनका कोई वजूद नहीं है, उनका कोई अस्तित्व नहीं है। लेकिन नहीं, परमेश्वर की निगाहों में उनका अस्तित्व है, परमेश्वर की निगाहों में उनका वजूद है, परमेश्वर के वो बच्चे हैं। इसलिए हमारी भक्ति का एक प्रकार, एक प्रकार ये होना चाहिए कि हम उनकी सुधि लें, उनकी व्यथा में। वचन कहता है उनकी व्यथा में हम उनकी सुधि लें। अगर वो दुख में है तो हम उनके दुख के भागीदार बने, अगर वो कष्ट में है तो उनके कष्ट के भागीदार बने। हम अपने में से, अपने सुख में से उनको सुख दें। बहुत ज़रूरी है मेरे भाई कि हम उस सुख को जो भोग रहे हैं, जो संसार ने, जो परमेश्वर ने हमें दिया है, संसार ने नहीं दिया है, उस सुख को हम उनके साथ बांटें और उनकी व्यथा को कम करें, उनके कष्टों को ख़त्म कर दें, क्योंकि यीशु मसीह यही चाहता है। इसीलिए उसने अंतिम समय में अपने चेलों के पैर धोए और बताया, जो बड़ा बनना चाहे वो अपने आप को छोटा करे, तब वो परमेश्वर उसे बड़ा बड़ा बनाएगा। इसलिए उन्होंने उसने पैर पैर धोए और बताया कि हमारी, हमारा कर्म, हमारा जीवन, हमारा काम इस धरती पर क्या है? सेवा करना। अगर हम सेवा नहीं करते हैं तो हम कुछ भी हासिल नहीं कर पाएंगे। अगर हम सेवा नहीं करेंगे तो हम संसार से अपने आप को निष्कलंक नहीं रखे जाएंगे। कहीं ना कहीं कलंक हम में आ जाएगा, क्योंकि सेवा हमें बताती है कि हमें जीवन कैसे जीना है। सेवा में संयम है, सेवा में, सेवा में धीरज है, सेवा में सहनशीलता है, सेवा में विश्वास है, सेवा में प्यार है, सेवा में त्याग है।
और सेवा में ही आनंद है। जब हम सेवा करेंगे अपने दिल से, अपने मन से, तो परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर की अनुपस्थिति को पाएंगे। हमें विश्वास है यीशु मसीह के चरणों पर, हमें विश्वास है उसके वचनों पर, हमें विश्वास है उसके आने पर, हमें विश्वास है कि वो हमारे अंदर जीवित है। लेकिन Bible क्या कहती है? याकूब की पत्री उसका दूसरा अध्याय और 15, 16, 17 वचन क्या कहते हैं? यदि किसी भाई या बहन के पास कपड़े ना हो और उन्हें प्रतिदिन के भोजन की आवश्यकता हो और तुम में से कोई उनसे कहे कुशल से चले जाओ, गर्म और तृप्त रहो, पर उन्हें वो वस्तु ना दे जो उनके शरीर के लिए आवश्यक हो, तो क्या लाभ? वैसे ही विश्वास भी यदि उसके साथ कार्य ना हो तो अपने आप में मृतक है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, अगर हमारे पास कोई चीज है और हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर से, लेकिन सेवा नहीं करते हैं, तो हमारी प्रार्थना व्यर्थ है, हमारा विश्वास व्यर्थ है अगर उसमें काम नहीं है। इसलिए विधवाओं और अनाथों की सेवा करना, उनकी व्यथा में उनका साथ देना, उनके लिए आशीष का कारण बनना, यही हमारी भक्ति है। और ये भक्ति का प्रकार है और इससे भक-, इस भक्ति से पर-, परमेश्वर प्रसन्न होता है। इसलिए आइए, हमारे कलीसिया में जितनी भाई बहन हैं, अगर हमारे कलीसियाओं में कोई, कोई विधवा है, हम उसकी सेवा करें, उसकी व्यथा में उसका साथ दें। कुछ अनाथ हैं, उनके, उनके लिए हम कपड़े लाएं, उनके लिए हम किताबें लाएं, उनको पढ़ाएं, ताकि हम उस भक्ति में एक, उस भक्ति का एक हिस्सा बन सकें जो भक्ति परमेश्वर चाहता है कि हम करें और जिसलिए परमेश्वर ने हमको चुना है। आइए सुनने वाले हर भाई बहन के लिए सुख और शांति मांगता हूँ, चंगाई मांगता हूँ और मांगता हूँ कि आज से अगर हमारे सामने, हमारे जीवन में, हमारे, हमारे जानने में, हमारे पहचानने में, हमारे दायरे में अगर कोई विधवा, अगर कोई अनाथ है, तो हम उसकी सुधि लेंगे, हम एक उसके संग भक्ति का एक प्रकार निभाएंगे, हम भक्ति करेंगे और उसकी सुधि लेंगे, ताकि परमेश्वर हमसे हमेशा प्रसन्न रहे और हम संसार में निष्कलंक हों। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। धन्यवाद। Hallelujah, hallelujah, hallelujah.